अस्सलाम वालेकुम आज हम आपके साथ शेयर करेंगे सोन पापड़ी की रेसिपी, या फिर आप इसको सोन केक भी कह सकते हैं। बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनेगी, बच्चे बड़े सभी को पसंद आएगी और सिर्फ दो इंग्रेडिएंट्स के साथ हम इसको बनाएँगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर एक पैन में लिया है दो चम्मच भरकर देसी घी। आप इसकी जगह ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर हमने लेना है डेढ़ कप बेसन। तो एक बर्तन, एक कटोरी या एक कप ले लीजिएगा, जिससे अच्छे से नाप हो सके। तो जिसके लिए हमने डेढ़ कप यहाँ पर बेसन लिया है और बेसन को हम अच्छे से भून लेंगे जब तक कि बेसन का हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए और एक अच्छे से खुशबू आने लगे। जब तक हम बेसन को बिल्कुल लो फ्लेम पर भूनेंगे, हाई फ्लेम पर बिल्कुल नहीं भूनना है क्योंकि बेसन बहुत जल्दी तला पकड़ लेता है और अच्छा बिल्कुल भी नहीं भुनेगा, जल जाएगा। तो इसलिए लो फ्लेम पर ही भूनिएगा। तो देखें यहाँ पर 10 से 15 मिनट तक हमने बेसन को अच्छे से भून लिया है। करीब 15 मिनट लग जाएँगे बेसन को भूनने में और बहुत अच्छा इसका टेक्सचर आएगा बेसन का निकल कर। तो देखें यहाँ पर जो है बेसन हमारा बहुत अच्छी तरह से भुन गया है। अब हम एक छलनी लेंगे और बेसन को अच्छे से छान लेंगे क्योंकि हमें बिल्कुल फाइन बेसन चाहिएगा, दरदरा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए बेसन। तो अच्छे से बेसन को छान लीजिएगा जिससे बेसन की गुड़ी वगैरह बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। और फिर हम एक कैरेमल सॉस बनाएँगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने बेसन को छान लिया है अच्छे से। अब हम यहाँ पर एक देखिए कितना ज़्यादा फाइन हमारा बेसन अच्छे से छन कर तैयार हो गया है और जो इसमें गुड़ी वगैरह है वो हटा देंगे और बिल्कुल फाइन हमारा बेसन बनकर तैयार हुआ है। देखिए कितना ज़्यादा फाइन बना है। तो अब यहाँ पर हम एक बनाएँगे कैरेमल सॉस। तो सबसे पहले यहाँ पर एक पैन में लेना है, जिस कप से हमने बेसन लिया था उसी कप से हमें यहाँ पर शुगर लेनी है डेढ़ कप। तो यहाँ पर हमने डेढ़ कप शुगर ले ली है। अब इसमें ऐड करेंगे हम आधा कप पानी। जिस कप से हमने शुगर ली है उसी कप से हम आधा कप पानी लेंगे और अच्छे से इसको चला देंगे। बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाना है इसको हमें। लो फ्लेम पर ही हम इसकी कैरेमल सॉस बनाकर तैयार करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें अच्छे से बबल्स आने स्टार्ट हो गए, यानी बॉयल आना स्टार्ट हो गए हैं। तो अब यहाँ पर ऐड करेंगे हम आधे नींबू का रस। तो हमने यहाँ पर नींबू का रस पहले ही निकाल कर रख लिया था। तो इसका बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि नींबू ज़रूर ऐड करना है। तो आधा नींबू लिया था हमने यहाँ पर, जो कि इसमें ऐड कर देंगे। और नींबू को हमने छान कर लिया है, कोई भी बीज या इसमें रेशा वगैरह बिल्कुल भी नहीं है। तो कैरेमल सॉस बनाते टाइम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो होना चाहिए और आधे नींबू का रस ज़रूर ऐड कीजिएगा। तो देखिए नींबू का रस ऐड करते हैं कैरेमल जो गाढ़ा होने लगा था पतला हो गया है और अच्छे से इसके ऊपर बबल्स आने स्टार्ट हो गए हैं। तो अब मैं इसके आपको पहचान बता देती हूँ कि कैरेमल हमारा कितना अच्छे से तैयार हुआ है कि नहीं हुआ। तो मैंने पानी में यहाँ पर एक बूंद डालकर रख दिया है, दो मिनट बाद मैं आपको चेक करा दूँगी। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, कैरेमल सॉस का कलर चेंज हो गया है और बहुत अच्छा सा कलर आ गया है। तो यहाँ पर करीब पंद्रह मिनट लगे हैं कैरेमल सॉस बनाने में।
तो देखिए जो बूंद हमने यहाँ पर चुवाई थी, वो कितनी ज़्यादा हार्ड हो गई है। तो अब यहाँ पर जो हमारा कैरामल सॉस बिल्कुल परफेक्ट है, बहुत अच्छे से तैयार हो गया है। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अब एक बर्तन में हम कैरामल सॉस को ऐड करेंगे। तो जिसके लिए एक प्लेट पर हमने लगा दिया है घी अच्छे से। तो घी ज़रूर लगाइएगा, इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि बिना घी लगाए बिल्कुल भी कैरामल सॉस ऐड मत कीजिएगा, क्योंकि घी जो है कैरामल सॉस को चिपकने नहीं देगा। तो देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, जब एक चम्मच से हम दूसरा चम्मच ऊपर रखकर खींच रहे हैं तो कितने ज़्यादा रेशे निकल रहे हैं। तो इस तरह से देखिए कितने ज़्यादा रेशे निकले हैं तो हमारा कैरामल सॉस जो है बिल्कुल परफेक्ट है, बनकर तैयार हो गया है बिल्कुल। तो इसी तरह से आप चेक कर लीजिएगा। तो आप थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, ज़्यादा ठंडा बिल्कुल नहीं गरम गरम इसकी सोन पापड़ी बनाएँगे, क्योंकि ये ठंडा होते ही हार्ड हो जाएगा तो इसलिए आप गरम गरम ही, थोड़ा गरम ही रहेगा, तब आप इसका सोन पापड़ी बनाकर तैयार करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये थोड़ा सा गाढ़ा होने लगा है। अब हम फिर से दूसरी प्लेट के ऊपर घी लगाएँगे और इसके हम रेशे तैयार करेंगे। तो अब यहाँ पर जो है अच्छे से हमारा गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है कैरामल सॉस। तो यहाँ पर हमने फिर से दूसरी प्लेट के ऊपर घी लगाया है और अब इसके हम रेशे बनाएँगे। तो ये बहुत ज़्यादा गर्म है थोड़ा थोड़ा इसको ऐसे टच करते रहिएगा, इसको बार बार चलाते रहिएगा। तो इस तरह से इसके हम खींच खींच के इसके रेशे तैयार करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से बहुत ज़्यादा गर्म है ये, थोड़ा गर्म ही रहेगा जब हम इसके रेशे बनाएँगे। तो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं, थोड़ा गर्म रहता है, जो हाथ से बिल्कुल भी जले नहीं। तो इस तरह से हमने इसको अच्छे से खींच खींच के इसके रेशे तैयार कर ली है। अब एक इसका हम रिंग बनाएँगे गोल, जिससे हम इसकी सोन पापड़ी तैयार करेंगे। तो इस तरह से खींच कर हम इसके एक रिंग बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका हमने रिंग बना लिया है। अब जो हमने बेसन भून कर रखा था, हम इसमें ऐड कर देंगे और इसके ऊपर डायरेक्टली हम बेसन लगाएँगे और इसको खींचते जाएँगे। एक बात का ध्यान रखिएगा कि इसका जो हमने रिंग बनाया था, वो रिंग बिल्कुल भी टूटना नहीं चाहिए। तो आप देखिएगा, जो जो इसके ऊपर बेसन लगेगा और ये खिंचेगा, वैसे इसके रेशे अच्छे से खुल कर आएँगे और बहुत रेशम से इसके रेशे तैयार हो जाएँगे बनकर। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से बनाइएगा आप, बिल्कुल मार्केट की तरह बनकर तैयार होती है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता और इसका टेस्ट बिल्कुल मार्केट की तरह रहता है। आपको यकीन नहीं होगा तब आप इसको खाकर ट्राई करेंगे तो। तो इस तरह से इसको लगातार 10 से 15 मिनट तक इसको लगातार फॉर्म इसी तरह से खींचते रहिएगा, इसका रिंग बिल्कुल नहीं टूटना चाहिए। और देखिए जो जो बेसन लग रहा है वही वही इसके रेशे बारीक होते जा रहे हैं, खुलते जा रहे हैं, इसके लगातार रेशे खुल रहे हैं। तो जी फ्रेंड्स, इस तरह से इसकी पहचान यही है कि जब ये अच्छे से खींचने लगे, टाइट खिंचा इसकी टाइट होने लगे, तो सोन पापड़ी जो हमारी बनकर तैयार हो गई है।
तो इस तरह से अब इसकी खेच जो है थोड़ी टाइट हो गई है। तो इस तरह से इसके रेशे परफेक्ट हो गए हैं खुलकर। तो देखिए फ्रेंड्स, कितने ज़्यादा बारीक बारीक इसके रेशे बनाकर हमने तैयार कर ली है। अब हम इसकी सोन पापड़ी बनाएँगे। तो सोन पापड़ी बनाने के लिए कोई भी स्टैंड वगैरह की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास कोई कप या कोई कटोरी इस तरह से हो तो आप उसमें ही सोन पापड़ी का साइज़ दे सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी ली है, इसमें ऐड करेंगे कुछ नट्स। तो यहाँ पर मैं काजू, यहाँ पर मैं बादाम और पिस्ता की थोड़ी सी कटिंग कर कर रख लिया था, तो इसकी तली में डाल दिया है। अब इसमें हम थोड़ा सा सोन पापड़ी का जो हमने बना कर रखा था वो ऐड करेंगे सोन पापड़ी को, और इसमें एक गोल साइज़ दे देंगे। इसको ज़्यादा दबाना नहीं है, नहीं तो चिपक जाएगा। हल्का ही शेप दीजिए हाथ से, जिससे इसका आकार आ जाएगा इसके अंदर। तो हल्का से शेप दीजिएगा। और देखिए फ्रेंड्स, कितना ज़्यादा ज़बरदस्त हमारी सोन पापड़ी बनकर तैयार हुई है। रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक।